हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं, ठीक ठाक हैं। और ये साप्ताहिक राशिफल है। कमिंग वीक का राशिफल शुरू करने से पहले एक दो चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहली बात कि अभी तीन चार दिन पहले I think Monday या ट्यूसडे को मैंने US President Election पे Tarot Reading करी थी और कार्ड्स ने हमें बहुत ही क्लियरली बताया था that Joe Biden will win the US president election. और अभी हमने देखा भी कि Joe Biden has won the US president election. Actually most of the astrologers had predicted कि डोनाल्ड ट्रंप ही इलेक्शन जीतेंगे। अगर आप उस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन पे देखें तो जो भी लोग प्रिडिक्ट करते हैं उन्होंने यही लिखा हुआ है, मैम हंड्रेड परसेंट डोनाल्ड ट्रंप ही इलेक्शन जीतेंगे। इनफैक्ट मुझे दो तीन लोगों का कॉल भी आया कि मैम प्लीज़ आप अपना वीडियो डिलीट कर दें क्योंकि खाम खा आपकी प्रिडिक्शन गलत हो जाएगी, जीतना तो डोनाल्ड ट्रंप नहीं है। और मैं सोच रही थी कि जब हम एक्सटर्नल चीज़ों से इन्फ्लुएंस होते हैं, हम बायस होते हैं, तो हम क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पाते। लेकिन अगर हम कंप्लीट ट्रस्ट यूनिवर्स पे रखते हुए कार्ड से कोई भी सवाल पूछते हैं तो कार्ड्स कितनी एक्यूरेटली हमें आंसर देते हैं और आप खुद ही जान जाएंगे जब आप वो वीडियो देखेंगे। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। एक्चुअली जो बाइडन के लिए हमारे पास कार्ड आया था the emperor का, एंड we all know कि emperor is the most powerful person और अमेरिकन प्रेसिडेंट के लिए भी ऐसा ही माना जाता है। और ट्रंप के लिए हमारे पास कार्ड आया था पेज ऑफ सोर्ड्स का। पेजेस टैरो में बच्चे होते हैं, इमेच्योर एनर्जीज होती हैं, सोर्ड्स कहीं लीगल मैटर को रिप्रेजेंट करता है, डिफेंसिव एनर्जीज और बहुत ही you know एक इंसान जो सरकास्टिक है, ब्लेंट है, उनको रिप्रेजेंट करता है। और हम सब जानते हैं कि ट्रंप की ऐसी एनर्जीज हैं। इनफैक्ट ऐसा ही कुछ बिहेवियर, क्योंकि वो हार गए हैं तो मैं एक्सपेक्ट भी कर रही हूँ। और देखिए कितनी एक्यूरेटली कार्ड्स ने हमें हमारे सवाल का जवाब दिया और प्रेडिक्ट किया। तो मैं आपको बोलूँगी ज़रूर आप वो वीडियो देखें, बहुत ही छोटा सा वीडियो है। एंड दूसरी चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि मैं गिव अवे रख रही हूँ and this giveaway is a token of love from my side to you. आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, इतनी अफेक्शन दी, I know इसका कोई मोल नहीं है, this is priceless, but still I want to give back something. और गिव अवे में हमारे पास बहुत ही ब्यूटीफुल क्रिस्टल ब्रेसलेट्स हैं। ये सेवन चक्रा ब्रेसलेट है जो आपकी वाइब्रेशंस को हाई करने में आपको हेल्प करता है। ये रोज़ क्वार्ट्ज ब्रेसलेट है जो आपके रिलेशनशिप्स को बेटर करने में आपकी हेल्प करता है। ये ग्रीन एवेंचुरिन ब्रेसलेट है जो लक को एनहेंस करने में आपकी हेल्प करता है। और अगर आप इस गिव अवे में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उसके लिए एक दो स्टेप्स हैं, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनको चेक कर सकते हैं। मुझे बहुत ही खुशी होगी अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ये गिव अवे वीकली होगा और वीक में दो क्रिस्टल ब्रेसलेट्स हम गिफ्ट करेंगे। तो चलिए जी, कमिंग वीक का साप्ताहिक शुरू करते हैं। ये नाइन्थ नवंबर से लेकर फिफ्टीन नवंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं और टैरो प्रिडिक्शंस हैं।
तो Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक कैसा रहेगा, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास इन जनरल के लिए कार्ड है not for you. Professional life के लिए हमारे पास कार्ड है two of pentacles and personal life, love life, relationship के लिए हमारे पास कार्ड है फाइटिंग। लकी कलर आप लोगों के लिए है turquoise, that is throat chakra. तो Aries, आप लोगों के लिए यहाँ पे इन जनरल के लिए नॉट फॉर यू कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है कमिंग वीक में किसी चीज़ को आप बहुत ज़्यादा डिज़ायर कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए अभी भी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं और सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं ये चीज़ें। कुछ लोगों के लिए प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है जिसको आप बहुत ज़्यादा चाह रहे हैं, कोई जॉब हो सकती है, कोई पोजिशन हो सकती है, कोई प्रोजेक्ट हो सकता है। कुछ लोगों के लिए पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, रिलेशनशिप हो सकता है, लव लाइफ में कोई चीज़ हो सकती है जिसको आप बहुत ज़्यादा डिज़ायर कर रहे हैं, जिसको आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं आपको सक्सेस नहीं मिल रहा, कहीं आपको किसी तरीके का रिजेक्शन मिल रहा है, उस चीज़ को आप नहीं अचीव कर पा रहे हैं। और यहाँ पे नॉट फॉर यू का कार्ड सिंपली आपको ये कहता है कि अगर आपको वो चीज़ नहीं मिल रही है तो इसमें आपकी बहुत ज़्यादा भलाई है, आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। हो सकता है अभी आप नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि डिज़ायर इतनी बड़ी है कि आप उसके प्रोज एंड कॉन्स नहीं देख पा रहे हैं, आप नहीं देख पा रहे हैं कि आपके लिए कितना अच्छा हो रहा है अगर आपको वो चीज़ नहीं मिल रही है। कहते भी हैं ना कि रिजेक्शन इज़ डिवाइन्स प्रोटेक्शन, तो लिटरली ऐसी ही एनर्जीज़ हैं। कोई भी चीज़ अगर इस वीक आप चाहें और आपको ना मिले तो आप समझ जाएं कि यूनिवर्स आपको प्रोटेक्ट कर रहा है, आपके लिए कोई बहुत ही बेहतर चीज़ आ रही है और इसमें आपकी भलाई है। प्रोफेशनल लाइफ के लिए यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मुझे कहता है किसी चीज़ को लेके आप टू माइंड्स में रह सकते हैं, करें ना करें, ये या वो, हाँ या ना, कुछ ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। कोई डिसीजन हो सकता है आपको लेना है, कोई चॉइस करनी है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है एक से ज़्यादा काम कर रहे हैं और थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी डिफ़िकल्ट हो रहा है, लेकिन आप बहुत अच्छे से मैनेज कर पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ट्रैवल भी रह सकती है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई मैसेज, कोई ईमेल उनको बाहर से आ रहा है जिसका शायद वो बहुत टाइम से वेट भी कर रहे थे। और यहाँ पे पर्सनल लाइफ के लिए फाइटिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि किसी चीज़ को लेके एक कॉन्फ्लिक्ट बहुत सारे Aries की पर्सनल लाइफ में रह सकती है, लव लाइफ, रिलेशनशिप में रह सकती है। सबके लिए अगेन ये डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए कॉन्फ्लिक्ट इंटरनल हो सकती है कि अपने ही माइंड में किसी चीज़ को अगेन देखिए हमने प्रोफेशनल लाइफ में देखा यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी नॉट फॉर यू का कार्ड है। अगेन ये कार्ड जो कहता है हमें कि आप कोई चीज़ डिज़ायर कर रहे हैं, नहीं आपको मिल रही है, तो इससे रिलेटेड हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए एक कॉन्फ्लिक्ट माइंड में चल रही हो। कुछ लोगों के लिए ये कॉन्फ्लिक्ट एक्सटर्नल हो सकती है, जहाँ पे जो भी लव्ड वंस हैं उनके साथ आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, उनके साथ अनहेल्दी डिस्कशंस हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ Aries तो ज़रूर अपने आप को चेक कर लें। नहीं तो देखिए, फाइटिंग का कार्ड हमेशा ही नेगेटिव नहीं होता, कभी-कभी हमें फाइट करनी भी पड़ती है। और इस वीक अगर आपको लगे कि you know कोई भी चीज़ है जिसके लिए आप राइट हैं, आपको अपना स्टैंड लेने की ज़रूरत है तो ज़रूर लें, और अगर वो हेल्दी फाइट है तो उसको ज़रूर करें, बट थोड़ा सा ध्यान रखें कि इन द प्रोसेस कोई हर्ट ना हो रहा हो और आप परेशान ना हो। और यहाँ पे लकी कलर मैंने आपको बताया कि टर्कोइज है, और थ्रोट चक्रा का कार्ड हमें कहता है कि इस वीक अपने कम्युनिकेशन का आप बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और ये कम्युनिकेशन ज़रूरी नहीं होता कि हम लोगों के साथ जो कर रहे हैं उसमें हमें ध्यान रखना है, आप क्या कम्युनिकेशन अपने सेल्फ के साथ कर रहे हैं वो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। तो थोड़ा सा ख्याल रखें, जो भी कम्युनिकेशन आप अपने आप के साथ कर रहे हैं, सेल्फ टॉक कर रहे हैं, वो पॉजिटिव हो, वो कहीं नेगेटिव ना हो, क्योंकि एनर्जीज बहुत ज़्यादा ग्रेट नहीं मुझे दिख रही हैं। अगर आप इस चीज़ का ख्याल रखते हैं, एक पॉजिटिव सेल्फ टॉक करते हैं, बाहर कुछ भी हो रहा है लेकिन अपने आप को आप अच्छी बात बोलते हैं और उन चीज़ों में अच्छा देखते हैं, तो ये वीक आप लोगों का अच्छा जाएगा। अदरवाइज़ कुछ इश्यूज रह सकते हैं। अगेन देखिए, हमारे हाथ में बहुत चीज़ें होती हैं, अगर हम उनको यूज़ करें तो हम अपनी लाइफ बहुत बेटर कर सकते हैं। तो ये थी Aries आप लोगों के लिए रीडिंग, और नीचे कमेंट सेक्शन पे मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये रीडिंग आपके साथ कितनी रेजोनेट करी, आप कितना कनेक्ट कर पाए।